हेलो फ्रेंड्स यह है लेशन नमबर 26 और इसमें हम सीखने वाला है यूजर इन्पूट तो डाइनमिकली वेल्यू हम कैसे दे सकते हैं याने की प्रोग्राम रन होने के बाद हमें वेल्यू एंटर करनी है वेरियाबल की तो कैसे करेंगे यह हम इसके अंदर सीखने वाले हैं तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि स्ट्रिंग वेल्यू कैसे एंटर करते हैं तो देखो मैं यह आप लिखता हम नम वेरियाबल इकोल टू एंड इन्पूट फंक्शन का यूज करके आप पाइफन के अंदर वेल्यू एंटर कर सकते हो ओके इन्पूट और उसके अंदर आप म करना है तो यहां पर डेबल कोटेशन में मेसेज एंटर कर सकते हो या फिर आप डेबल कोटेशन नहीं लिखो तो अभी चलेगा ओके तो यहांपर में लिखता हो डेबल कोटेशन में enter num तो input method का यूज़ करके आप input करवा सकते हो num print and num तो कोई भी string एंटर करवा नहीं हो आपको input function का यूज़ करे और अंदर लिख दे जो भी message लिखना है वो okay तो फ्रेटी गलकों पहले save करते हैं चला ctrl s and input one dot py यह हमने save किया है eDrive के अंदर python program में ठीक है तो अब iscom run करेंगे eDrive के अंदर से cmd में से क्योंकि यहाँ sorry यहाँ पर sublime text editor में value enter होने में थोड़ी problem होती है dynamically तो देखो यह eDrive program file नाम का folder है हमारा वो यहाँ पर में cmd open करता हूँ okay तो यह open हो गया है cmd अब यहाँ पर क्या लिखना है python okay और हमारा पेटेगल का नाम input 1.py okay enter तो जैसे ही हमने enter किया तो यहाँ पर आ गया enter your name okay तो यहाँ पर आपका नाम enter करना है okay मैं यहाँ पर enter करता हूँ gdp और आगया gdp okay sorry तो इस तरीक से आप dynamically value enter करवा सकते हूँ okay अब देखो name आगया फिर मैं यहाँ पर college name दूसरा variable लेता हूँ okay college का नाम आपको enter करवाना है तो equal to करके input and enter college name okay and column print college name okay तो input function है यह python के अंदर और simple यहाँ पर आपको सिर्फ input लिखना है into bracket message लिखना है और जो भी value एंटर करेगे वह इस left hand side variable में copy हो जाएगी okay तो यह input जो function है वह string value एंटर करवाता है okay देखो वापस से हम practical run करते है enter name gdp enter college name 123 enter करता हम okay तो देखो दोनो value एंटर होगे ही string value तो यह बात होगे ही string की okay अब यह comment दियादिया अब हम एंटर करेंगे integer values okay int values okay तो मैं यहाँ पर लेता हूँ number one equal to और input की जगह मैं लेखता हूँ integer int तो int function क्या करता है string को integer में convert करता है और input function क्या करता है string value input करता है तो हमें input function को int के अंदर लिखना है तो यहाँ पर लिखूंगा input okay double quotation में लिखना है enter number one colon यहाँ पर में लिखूंगा number two equal to int input enter number two okay तो देखो यह number one और number two enter हो गया और यह integer में convert होकर आएगी value अब आप जो भी जहाँ उसके साथ यह कर सकते है addition, subtraction, multiplication तो मैं यहाँ पर addition करता हूँ simple number one plus number two और मैं इसको प्रिंट करवा देता हूँ print addition, colon and add okay करेंगे हम integer value दोनों के addition हुआ और display हो गया यहाँ पर देखो इसको run करके देखते हैं enter number one तो मैं five enter करता हूँ यहाँ पर six enter करता हूँ मैं तो addition 11 तो इस तरीके से dynamically आप value provide कर सकते हूँ practical के अंदर python के अंदर और यदि आपको float लेना है तो सिर्फ यहाँ पर float लिखना है जो भी value enter करेंगे वहाँ पर आपको float लिखना है चलो एक example ले लेते है float का भी इसको हम पहले comment देते हैं multiland comment has and float value अब देखो floating point value हमें enter करनी है तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ number equal to and float into bracket यह float function है जो string को floating point का convert करता है तो यहाँ पर मैं लिखूंगा input और enter float number okay और simple इसको हम display करता है आप दो number enter करवा के operation भी पर कुम कर सकते हो जो हमने addition किया था उस तरह तो float function string to integer convert करता है और number variable में आ जाएगा number जो भी आप enter करोगे वह देखो मैं इसको run करता हूँ enter float number तो मैं 3.4 enter करता हूँ और यह आ गया 3.4 तो इस तरीके से आप integer value enter करवा सकते हो using int function string value enter करने के लिए simple आपको input लिखना है जो भी string value हो और floating के लिए आपको सिर्फ float लिखना है into bracket input enter float number तो आपको समझ में आ गया होगा कि यह जो double quotation में लिखते हैं वो सिर्फ message है और यह message compulsory लिखना जरूरी नहीं है तो नहीं लिखोगे तो भी चलेगा तो इस lesson में सीखा कि input value हम कैसे देते हैं और अगले lesson में सीखेंगे कि list के लिए value कैसे enter करें dynamically इस lesson में सीखा कि integer plot and string value कैसे enter करते हैं अगले lesson में list देखेंगे कि list को dynamically कैसे enter करवाते हैं इस lesson में इतना ही देखेंगे देखेंगे प्रक्राइब प्रॉब झाल झाल